हुलो बच्चो आज क्लास 12 ध का एक IMPORTANT CHAPTER इसका ना मैं Mętrics मैtrics इसका PLURAL FORM क्या होता है MأTRYSES होता है ये मैं START करने जा रहा हूँ ठीक ये काफी marks scoring chapter रहे थोड़ा आसान सा है कुछ भी इसमें नहीं है पर न हमें सिंपल बाते सीखनी होती है सबसे पहरे तो सीख लेते मैंट्रिशस होता क्या है सबस्स कर लो बच्चो मैंने कहा कि आपके पास 10 एपल्स हैं उसे आपको रखना है किस तरह से रखेंगे आप दो तरह से रख सकते हैं या तो ऐसे जैसे रख देंगे जैसे तैसे रख देंगे दोसा तरीका है कि आप उसको रखने के लिए कोई arrangement रखेंगे कोई arrangement करेंगे जैसे मानलो जी 10 apple अगर है हम 10 को इस तरह से arrange करके रख लेंगे मानलो 5 को उपर डख दिया और 5 को इसके पीछे पीछे रख दिया इस तरह से एर्रेंज करके हम रखतेंगे यहां मान लो इस दसो एपल को आप ऐसे रख लेंगे ठीक है यहां मान लो इसी दसो एपल को आप इस तरह से रख लेंगे तो हम डिफरेंट डिफरेंट एर्रेंजमेंट में हम एपल को रखते है यह जो arrangement होता है ना किसी भी चीज़ का उसको हम कहते है matrices matrices it is an arrangement of different element in row and column अब यह row और column क्या होता है अभी हम समझेंगे सबसे पहले तो यह समझते है matrix को डखते किस तरह से है ठीके matrix का sign ऐसा होता है एक square bracket बड़ा सा square bracket होता है इसको matrix कहते है यह कभी-कभी ऐसा sign भी दिया जा सकता है यह भी sign होता है एक और sign होता है double mod का sign जो ऐसा भी कभी-कभी दे सकते हैं यह भी sign matrix कहीं है ठीक है तो matrix के यह 2-3 sign होते हैं जो आपको समझ लेने अगर ये दे दे तब भी मैट्रिक्स समझेंगे, ये दे दे तब भी मैट्रिक्स, ये दे दे तब भी मैट्रिक्स, ठीक है, अगर इसमें कोई रो, इस तरह से मैं कौंट करूँगा, इस तरह से, इस डारेक्शन में मैं कौंट करूँगा, इसे मैं रो कहूँगा, ये भी रो इस तरह से count करूँ, इसको column कहते है, column कहते है, ये कौन सा column है, ये first column है, ये second column, ये third column, ये fourth column है, ये fourth row है, ये third row है, ये second row है, ये first row है, ये बात समझ में आ रहा है, तो column क्या होता है, vertical line होता है, up to down, up to down, vertical column, ये, up to down, वर्टिकल कॉलम ठीक है वर्टिकल लाइन और हरीजंटल लाइन इस तरह से ठीक यह होता है रो तो आई थिंक रो एंड कॉलम आप समझ के होंगे ठीक है अब इस मैट्रिस को लिखते कैसे तरह यह समझते हैं इसके बीच में बहुत सारे नंबर्स लिखे होते हैं कुछ भी लिख सकते हैं A B C D A B C D E F G H S M M A Z H E R कुछ भी लिख सकते हैं ठीक है तो इसमें मैं पूछूँ मैं कितने रो दिख रहे हैं और कितने कॉलम दिख रहे हैं ठीक है,स्बसे पहले तों मैं ऐसा गो आउन कारूं कितने दीक रह mów एक डो तीन 54 इस तरह के लाइन ऐसके राद मैंने बोला ऐसा ऐसलाइन कारूं एक डो टीन 4 ऐसी भी चार लाइन दीक है इसको इस तरह डिए इसे हम कहते हैं, इसे हम कहते हैं, 4 x 4, यह जो पहला नंबर होता है, यह रो को रिपर्जेंट करता है, और दूसर नंबर यह कॉलम को रिपर्जेंट करता है, ठीक है, अगर मैं रो, cross column के form में लिखूँ number of row cross number of column इसको order कहते हैं इसे क्या कहते हैं? order तो मैं अगर इस matrix का order पूछ हूँ क्या होगा? तो आप कहेंगे order जो है इसका वो 4 cross 4 का है इसी तरह से माल लिए जिए मैंने एक matrix बनाया ऐसा 1, 2, 3, 4 2, 1, 0, 5 इसमें मैंने बोला order बताईए हैं क्या बताईए है? order तो क्या कहेंगे? ऐसा ऐसा कितना रोह हैं बताओ? एक line, दो line, two rows हैं column कितने? एक, दो, ती, चार इसके order होगे 2 cross 4 अच्छा इसमें मैं पूछओ कितने number of elements है number of elements इसमें total कितने elements है? 4, 4 जा, 16 elements multiply करके लिख देंगे इसमें कितने number of elements है? 4, 2 जा, 8 elements तो number of elements समझ में आ रहा होगा order समझ में आ रहा होगा row क्या होता, column क्या होता है? हमेशा first number row को represent करेगा दूसा number column को represent करेगा row और column का एक symbol होते हैं symbol कैसे होते हैं? अगर मुझे order लिखना हो order तो मैं इसको कहता हूँ m cross n क्या कहता हूँ? m cross n m जो होता है row number होता है और n जो होता है ये column number होता है हमेशा इसको कैसे लिखते है m cross n में ही लिखा जाता है I think 2-3 बाते आपको समझ में आई होगी अब कुछ और बाते को समझ लें matrices related जैसे माल लिजे आपको दे दिया कि हमको सबसे फर्स्ट 20 elements दे दिया 20 elements कितने elements टोटल? 20 elements और का how many possible order matrix how many possible order matrix how many matrix can be possible how many matrix can be possible और कितने element है? 20 elements कि है हमें 20 elements given है और कितने possible matrix possible हो सकते हैं तो हम क्या बना सकते हैं? या तो एक-एक साड़े को एक-एक को ऐसे से लगा देगी यानि कि 1 इंटू 20 लगा सकते हैं दूसरा 2 इंटू 10 में लगा सकते हैं तीसरा 4 इंटू 5 में लगा सकते हैं 4 इंटू 4 में लगा सकते हैं 5 इंटू 2 में लगा सकते हैं 6 इंटू 20 इंटू 1 में लगा सकते हैं ये और ये एक चैसी बात नहीं है ये दोनों different different हैं इसका मतलब होता है 1 row और 20 column इसका मतलब होता है 20 row और one column इसका मतलब ये जो है ये इस तरह से one, two, three, four, five, six इस तरह से one column होना है अच्छा ये जो है one row वाला पार्ट है एक ही row में आगे साला लेकिन ये one column का मतलब इस तरह से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten ऐसे निचे आगे ये दोनों different different है ये दो रो है और ten columns है लेकिन यहाँ ten rows है और दो columns है ये दोनों different different है तो कितने possibilities हो गए तो total मिला कि possibilities जो हो रही है वो one, two, three, four, five, six six possibilities अगर आप से कह दे कि मान लिए 20 element नहीं है 24 element है अब कितना होगा सबसे फ़्यले बन इंटो 24 2 इंटो 12 3 इंटो 8 4 इंटो 6 5 निच 6 इंटो 4 8 इंटो 3 और 12 इंटो 2 और 24 इंटो 1 तो एक दो तीन 4, 5, 6, 7, 8 8 possibilities तो कितने तरह के matrix बन सकते है 8 types के तो यह तो हमने कुछ numbers ले रहे है जैसे मान लिजी 26 element दे रिया अब कितने होगे 1 इंटो 26 2 इंटो 13 13 इंटो 2 और एक और हो जाएगा 26 इंटो 1 4 possibilities अगर मान लिजी हम से कहा दिया 7 element का element तो क्या होगा 1 इंटो 7 या 7 इंटो 1 सिर्फ 2 possibilities हो लिए इस तरह से अगर हमको number of elements पता होगा तो हम आराम से find कर सकते हैं कितने matrix बन सकते हैं आए कुछ और बात को समझते हैं जैसे माली जी एक matrix दिया हुआ A, B, C, P, E S, M M, A, Z H, E, R ठीक है फिर dollar rupees hedge add the rate copy rate और कुछ लिए देते हैं 5 theta ये कोई matrix समने बना दिया मैंने का इसका order बताईए सबसे पहले मैंने का order बताईए तो क्या होगा एक, तो, तो, तीन, चार होगा कॉलम कितने एक, तो, तीन, चार, पाच कॉलम order होगे मैंने का number of elements बताईए तो करेंगे 4, 5, 10, 20, element अब मैंने कहा कि बताईए ये देखिए मैं लिखना हो एक word A, 2, 3 इस A, 2, 3 का मतलब समझे ये जो 2 है ये row number है और ये जो 3 है ये column number मैंने बोला ऐसा element बताईए जो दूसरे row में हो कौनसे row में? दूसरे row में यानि कि इस row में होगा और तीसरे column में हो तो 1, 2, 3 तीसरे column में हो तो बताईए दोनों में क्या मैच किया? ये M मैच किड़िए A, 2, 3 हो गया मैंने कहा ऐसा किजिए अब बताईए A, 3, 4 बताईए यानि कि तीसरे row में होना चाहिए तीसरे row कौन सा है? ये बाला है और चौथा column 1, 2, 3, 4 चौथा column ये बाला है इसमें कौन मैच किया? ये इस तरह से बता रहे मैंने कहा A, 5, 2 बताईए यहां जरा देखिए क्या इसमें पाचवार row है? क्या? 1, 2, 3, 4 बाचवार row तो है ही नहीं 5th row 5th row not available तो क्या ये element मिलेगा हमको? not possible है ही नहीं तो कहाँ लाएंगे ठीक है? तो कहने का मतलब हम कोई साभी element इसके बीच का selection कर सकते हैं जैसे मैंने का at the rate का बताई ये position क्या होगा? तो कौन सा रो है जरा देखिए ये 4th row है at the rate का 4th row है तो कौन सा column है? दूसरा column है तो 4, 2 होगा? ये 4, 2 जो होगा at the rate होगा ये बास मने में आगे हैं आई ये अब हम सीखते हैं मैट्रिक्स को form कैसे करते हैं formation of मैट्रिक्स कीते हैं आप से कहाए एक मैट्रिक्स ए बनाए ए मैट्रिक्स बनाए जिसके element aij होने चाहिए और वो order 2 x 3 का होना चाहिए such that aij equal to mod i-j upon 2 ऐसा कह दिया है अच्छ, ij क्या होता है ये भी बता रहता हूँ i का मतलब होता है row number और j का मतलब क्या होता है column number j का मतलब column number जो i का मतलब तो वही m होता है जो j का मतलब तो वही n होता है ये m और n और अंदर में अगर लिखेंगे element के लिए तो i, j बाहर m, n अंदर i, j ठीक है तो यहाँ देखिए यहाँ से हमको पता था पता चला 2 row होना चाहिए टू rows होने चाहिए और तीन column होने चाहिए हमने दो rows बना दिये और तीन column बना दिये ऐसे ऐसे ठीक है अब सब पर यह पहला रो तो 1, 1, 1 यह दूसरा रो 2, 2, 2 यह पहला column 1, 1 यह दूसरा column 2, 2 यह तीसरा column 3, 3 हाँ, अब हमको यह find करना है कैसे find करें? यह यह A matrix मारा कैसे find होगा? हमें A11 find करना है तो i की जगह भी 1 रखो और j की भी जगह 1 रखो क्या होगा बता है? A11 कैसे आएगा? 1-1 इसका mod upon 2 यानि 0 upon 2 यानि 0 यानि पहला element तो आगे 0 अब है 1-2 A12 निकालना है mod 1-2 upon 2 1-2 मैनस 1 होता है और mod में किसी का भी negative जोता हम positive होता है 1 upon 2 होगे दूसरा element आगे 1 upon 2 तीसरा निकालना है A13 ये कितना mod 1-3 upon 2 1-3 मैनस 2 होता है उसका mod प्लस 2 प्लस 2 upon 2 तो 1 होगे है ये element आगे 1 तो पहला रो निकालना है इसे दूसरा रो निकालना होगे 2-1 2-1 कितना हो? 2-1 तो 1 होगे 1 upon 2 होगे फिर 2-2 2-2 तो ये 2-2 है 2-2 0, 0 upon 2? 0 फिर 2-3 2-3 तो minus 1 होगे उसका mod 1 होगे 1 upon 2 होगे इस तरह से मैट्रिक्स का फॉर्मेशन कर सकते हैं एक और एक्जामपल ले लेते हैं आप से काफ फाइंड कीजिए A Aij कितना order देदे? 3 cross 2 का such that Aij equal to क्या देदे? 3i minus j कुछ भी दे सकते हैं? 3i minus j दे देदे ठीके? तो इस वाले पार्ट में देखिए हमें अब given है हमको चाहिए 3 रोड़ चाहिए यानि कि A, A, A तीन रोड़ चाहिए और 2 कॉलम चाहिए ऐसा मेट्रिक चाहिए ये पहला रो ये दूसर रो ये तीसर रो ये पहला कॉलम ये दूसरा कॉलम ठीक? हमें ये फाइंट करना है अब देखिए ज़रा इसमें रखते हैं 1-1 रखेंगे इसमें A, 1-1 A, 1-1 IV1, JV1 3 into 1, minus 1 कितना होगे? 2 1, 2 I के बालव 1, J के बालव 2 3, 1 जा 3, minus 2 1 2, 1 3, 2 जा 6, 6 minus 1 6 minus 1, 5 होगे? 2, 2 3, 2 जा 6, minus 2 4 होगे 3, 1 3, 3 जा 9 minus 1 9 minus 1, 8 होगे ये फिर 3, 2 3, 3, 3 जा 9 minus 2 9 minus 2, 7 होगे ये हमारा मैट्रिक्स बनके त्यार होगे तो अब आप समझ में आ रहा होगा मैट्रिक्स का फर्मेशन कैसे करते हैं ठीक है? आईए कुछ मैट्रिक्स के टाइप्स देख लेते हैं सबसे पहला होता है वरिजन्टल मैट्रिक्स वरिजन्टल मैट्रिक्स वरिजन्टल मैट्रिक्स कैसा होता है? इसमें ये देखिए एसा इसा row होता है खाले, row ज्यादा ये column ऐसे, इसमें देखी ये column होता है N और row होता है M, तो होता है किसकी तदात ज्यादा हुआ, M का या N का, यानि कि M is less than N, यानि कि number of row less than number of column, अगर ऐसा होता हम इसको horizontal matrix हैंगे, इसी में special case आता है, special case, only one row, तो हम कहेंगे row matrix, उसको क्या कहेंगे, row matrix, इसको order कैसा होता है row matrix का, row matrix का order होता होता है, one cross N, यानि कि एक तो row होगा ही, इस तरह से कितने element count होंगे, यह नहीं पता, पहुत सारे element हो सकते हैं, यह होता है horizontal matrix, इसी तरह से, एक और matrix होता है, vertical matrix, जिस तरह से horizontal matrix होता है, वैसा ही होता है, दूसरा vertical matrix, इसमें क्या होगा, इसमें, just इसका उल्टा हो जाएगा, vertical में, इस तरह के line ज़्यादा होंगे, यह हो गया, इसमें देखी, यह M है, ऐसे तो M होता है, और यह N है, इसमें किस की तादाद ज़्यादा होगी, M की तादाद ज़्यादा होगी, M is greater than M, यहिए कि number of row जो है, is greater than number of column, ठीक है, number of row is greater than number of column, इसे में, एक special case आता है, column matrix, इसका order कैसा होगा, M cross one, row तो पता नहीं कितना सार होगा, लेकिन column एक ही होगा, इसों कहते है column matrix, ठीक है, अब मैंने पढ़ लिया row matrix, column matrix पढ़ लिया, ठीक है, एक होता है, एक होता है, square matrix, यह बहुत ही important, square matrix, सबसे ज़्यादा matrix, important जो है, यहिए, इसमें M equals to N होता है, यानि कि number of row, equal to number of column, यह सबसे ज़्यादा important है, अब अभी सम जितने भी matrix पढ़ेंगे, सब में square matrix कहीं discuss होगा, जैसे इस square matrix के अंदर मान लेज़े एक आगया, identity matrix, identity matrix, identity matrix क्या होता है, इसको i n से denote करते हैं, i से, चलिए i ले लेते हैं, इसमें diagonal elements सिर 1 होते हैं, अब चुकि यह 3 cross 3 का है, तो हम इसको i3 कहते हैं, अगर मुझे i2 लिखना होगा, तो मैं 1, 0 और 0, 1 लिखंगा, अगर i4 लिखना है, तब क्या लिखेंगे, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, i4 तो आपके syllabus में भी नहीं है, चलिए एक्स्ट्रा बात हैं, बता देते हैं, इसको कहते हैं identity matrix, इसमें row और column बरावर 2 into 2, इसमें row column बरावर 4 into 4, यह होते है identity matrix, जिस तरह से identity matrix होता है, square matrix के अंदर, इसी तरह से, एक matrix होता है, diagonal matrix, क्या होता है, diagonal, D, I, इसमें क्या होता है, सिर्फ diagonal के कुछ ने कुछ element होते है, कोई साभी element हो सकता है, ठीक है, कैसा भी element, diagonal का हो सकता है, यह देखिए सिर्फ diagonal के element कुछ ने कुछ है, बागि सारे element 0 है, इसे diagonal matrix कहते है, इसमें क्या होता है, इसमें भी सारे diagonal element होते हैं, लेकिन only one होते हैं, one के लावा इसमें कुछ नहीं हो सकता, लेकिन इसमें 1 भी होगा चलेगा, 1 नहीं भी होगा तब भी चलेगा लेकिन कुछ ने कुछ से diagonal में होगा, diagonal के लावा कहीं दूसरे जगा नहीं होगा इसी तरह से एक word होता है, escalar matrix ये भी diagonal matrix से होता है, लेकिन साड़े element diagonal के एक जैसे होते है ये देखिए, diagonal element है, लेकिन साड़े element एक जैसे होते है तो तीन तरह के matrix होगा, एक scalar होगा, एक identity होगा identity matrix और एक diagonal matrix इसमें any element, इसमें same element और इसमें only one diagonal में कोई भी element हम लिख देंगे बीच में, चलेगा escalar के लिए, बीच में one के इलावा कुछ भी लिख दीजिए अगर one लिखेंगे, तो बन जाएगा identity matrix ये सब बात समझ में आ रहा होगा, ये सब simple simple से types है ठीक है, आईए, अब एक बात समझ लेते, equality of matrix equal matrix equal matrix क्या होता है, मालने जी ये कोई matrix है AB, 24, और ये मैंने कह दिये, ये बरावर है 37x और Y से ही तो A जो होगा ये 3 के बरावर होगा ओ B जो होगा ये 7 के बरावर होगा 2 x के बरावर होगा और 4 y के बरावर होगा अगर ऐसा नहीं होगा, तो matrix equal होगा ही नहीं ठीक है, आईए इसका एक और यूज करते है, जो आपको बनाने में काफ़ी सहाय तकड़ेगा, इसमाले है ये x plus y दिया हुआ है, ये x minus y दिया हुआ है, ये a plus b दिया हुआ है, ये a minus b दिया हुआ है, equal to कह दिया, 5, 2, 5, 3 कर देते हैं, 3, 7, 1, और हमसे कहा दिया, find a, b, x, y, ये सो find करना है, क्या होजाए, x plus y, equal to 5, बचार, x plus y, equal to 5, x minus y, equal to 3, इन दोनों को solve कर जी, elimination method से, 2x, equal to 5, 3, 8, x, equal to 4, x की value इसमें रखिए, तो y equal to 1, जिस तरह से ने x को find किया, x और y को, उसी तरह से a minus b equal to, a plus b equal to 7, a minus b equal to 1, इससे solve कर देंगे, a और b की value आ जाएगा, ठीक है, आज के लिए इतना ही, आपका काम ये रहेगा, जो exercise 3.1 है, NCRT book से, या किसी भी book से, NCRT का ये 3.1 लिखा हुआ है, या आपको matrix किसी भी किताब से मिल जाए, उसे try करेंगे, किसी भी R.S. अगवाल, R.D. सर्मा, और भी different publications किया आते हैं, और first exercise को बनाएगे, आज के लिए इतना ही, जो problem हैगा, पूछिए, ठीक है, आज के लिए बसतना ही, thank you.